Hello friends, welcome to Nand Kishore Classes. आज हम Linear Equations को सॉल्व करना सीखेंगे in one variable. ये देखिए, सिंपल इक्वेशन से शुरुआत कर रहे हैं और वन वेरिएबल में डिफ़िकल्ट लेवल तक हर तरह के क्वेश्चंस आज के लेक्चर में कवर करेंगे। सबसे पहले x plus three equals five. देखिए, इस इक्वेशन को अगर सॉल्व करना है, x की वैल्यू कैसे निकलेगी। देखिए, जिस वेरिएबल की आपने वैल्यू निकालनी है, मैं उस वेरिएबल को लेफ्ट साइड में रखूंगा, जैसे कि यहाँ पर x। तो मुझे इस थ्री को रिमूव करना है। इस थ्री को रिमूव कैसे किया जा सकता है, ये मेथड लगाकर, सब्ट्रैक्टिंग थ्री फ्रॉम बोथ साइड्स। ये बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट से करवा रहे हैं, subtracting three from both sides. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ x प्लस थ्री में से थ्री माइनस कर दीजिए, राइट साइड में फाइव है ना, उसमें से भी थ्री माइनस कर दीजिए। होगा क्या, थ्री प्लस का है, थ्री माइनस का है, थ्री माइनस थ्री ज़ीरो होता है, तो ये ख़त्म हो जाएगा। हमारे पास x बचेगा और इधर five minus three equal to two, तो x की वैल्यू टू आएगी। आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं यहाँ पुट करके, x की वैल्यू टू पुट करिए, टू प्लस थ्री कितना होता है, फाइव होता है, राइट। तो ये बेसिक कंसेप्ट है कि आपको ये थ्री रिमूव करना है। इसी को शॉर्ट मेथड में भी करते हैं और दोनों ही ठीक हैं, लेकिन बेसिक पता होना बहुत ज़रूरी है। हम यहाँ पर सीधा भी कर देते हैं कि लेफ़्ट साइड में जो वैल्यू पॉजिटिव है आप उसको राइट साइड में शिफ्ट कर दीजिए, उसका साइन नेगेटिव हो जाएगा। जैसे x is equal to, ये थ्री उधर ले जाओ, नेगेटिव हो जाएगा five minus three and you will get x is equal to two. ये इसका बेस है, इसलिए बेस भी पता होना चाहिए, लेकिन सॉल्व करते वक्त सीधा ऐसे कर सकते हैं, ये गलत नहीं है। It is just about transposing one term from left side to right side. आप लेफ्ट से राइट लेके गए हैं, साइन चेंज हो गया, राइट से कभी लेफ्ट में भी लेके जाना पड़े तो भी चलेगा। और देखिए, जैसे यहाँ पर ये पॉजिटिव वाला लिया, इसी तरह से ऐसा भी आ सकता है कोई x minus five is equal to ten. तो अब देखो, ये माइनस फाइव को रिमूव करना है क्योंकि मुझे x की वैल्यू निकालनी है। तो क्या करेंगे, एडिंग फाइव, Adding 5 on both sides क्या बनेगा, x माइनस फाइव में भी 5 ऐड हो जाएगा, इधर 10 में 5 ऐड हो जाएगा, तो यहाँ सिर्फ x रहेगा क्योंकि एक प्लस का एक माइनस का कैंसिल। 10 प्लस 5 15, x की वैल्यू 15 होगी। आप पुट करके देखिए, 15 माइनस 5 10 होता है। ये काटना मतलब एक प्लस का एक माइनस का है ना, तो 5 माइनस 5 0 बनता है, इसलिए इसको कैंसिल कर देते हैं। और इसी को अगर इस मेथड से करें तो करना क्या है, सिर्फ माइनस फाइव को राइट साइड में शिफ्ट करना है। यहाँ नेगेटिव है तो उधर जाकर प्लस हो जाएगा। इस स्टेप को क्या बोलते हैं, transposing negative five from left to right side. तो 10 प्लस 5 15। तो दोनों मेथड ही लगा सकते हैं, लेकिन हम जो भी कंसेप्ट करेंगे उसका बेसिक जरूर पढ़ेंगे। ठीक है, आगे मूव करते हैं। आगे देखिए, मान लीजिए इसकी बजाय क्वेश्चन इस तरह का आ जाता, two x minus three equal to five. थोड़ा सा चेंज किया, अभी सिर्फ x नहीं है, टू एक्स कर दिया। तो एक तो मैं बेसिक आपको बता चुका हूँ, इसलिए मैं इसको शॉर्ट में कर रहा हूँ कि हम नेगेटिव थ्री को उधर ले जाएंगे, फाइव प्लस थ्री हो जाएगा, तो टू एक्स इक्वल टू एट बनेगा। लेकिन अब यहाँ पर 2 और x प्रोडक्ट में है, मुझे अब ये 2 रिमूव करना है क्योंकि मुझे तो x की वैल्यू निकालनी है। तो इस स्टेप में बेसिक कंसेप्ट क्या यूज़ होगा, dividing by 2 on both sides. 2 से डिवाइड कर रहे हैं तो ये होगा इधर से टू एक्स टू से डिवाइड, इधर से 8 भी 2 से डिवाइड, ये 2 से ये 2 कैंसिल, हमारे पास x बचा। लेकिन इधर 2 से काटेंगे तो 4, दैट मीन्स x की वैल्यू 4 आएगी। इसे हम पुट करके देख सकते हैं, 4 टाइम 2 इज 8, 8 माइनस 3 5। तो मेनली ये एक नया स्टेप इस क्वेश्चन में ऐड हुआ। हाँ, जब हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं हमें समझ आ जाता है कि ये कैसे करना है। तो यही स्टेप two x equal to eight जब होगा, इसका नेक्स्ट स्टेप सीधा कर सकते हैं। ये x रखा, इसको बोलते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, 2 इधर नीचे आ जाएगा 8 के। अब देखो है तो बेस यही, 8 के नीचे ही आया था, 2 से 2 तो इधर मैंने डिवाइडिंग करके कैंसिल किया था। तो जब लेंथी क्वेश्चंस होंगे तो वहाँ पर हम डायरेक्ट ये स्टेप यूज़ कर लेंगे।
ठीक है जी। तो इसी तरह से ये अगर यहाँ पर पॉजिटिव आ जाता तो आप राइट साइड में शिफ्ट कर देते। अब मान लीजिए इस तरह की सिचुएशन आ जाती है, let's suppose x by five is equal to seven. अब हमें x निकालना है तो मुझे ये फाइव रिमूव करना है। अगर मुझे ये फाइव रिमूव करना है, जैसे यहाँ पर डिवाइड करके टू ख़त्म किया था, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे? Multiplying by five on both sides. कैसे? X बाई फाइव को भी फाइव से मल्टीप्लाई किया, सेवन को भी फाइव से, फाइव एंड फाइव कैंसिल, तो x किसके इक्वल आया? थर्टी फाइव के। बेसिक कंसेप्ट देख लिया कि इस तरह से मल्टीप्लाई करके इस फाइव को रिमूव किया जा सकता है। और अगर इसी को शॉर्ट में करना हो तो सीधा ये स्टेप लगता है क्रॉस मल्टीप्लाई, ये फाइव इधर सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। और ऐसा करेंगे जब लेंथी कैलकुलेशंस करेंगे तो ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। ये बेसिक छोटे छोटे स्टेप्स हैं जो आगे काम आएंगे। अभी देखिए, मान लीजिए मेरे पास ऐसी कोई सिचुएशन हो, five x plus nine is equal to two x plus three, ऐसा हो। तो अब इसको हमने सारे शॉर्टकट सीख चुके हैं। मेरे को वेरिएबल निकालना है वैल्यू x की, तो x लेफ्ट साइड में होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, इस टू एक्स को उठा के लेफ्ट साइड लेके आऊँगा। इधर प्लस का है ना, तो इधर आके नेगेटिव हो जाएगा, और इस नाइन को उधर ले जाऊंगा, इधर प्लस का है तो दूसरी तरफ जाके माइनस का हो जाएगा। किया कुछ नहीं, अगर हम लेंथी स्टेप्स करें बेसिक वाइज, पहले subtracting two x from both sides, subtracting nine from both sides, किया तो ये है, लेकिन हम ट्रांसपोजिंग करके कर सकते हैं। फाइव में से टू माइनस किया थ्री, तो लेफ्ट साइड में थ्री एक्स और इधर थ्री माइनस नाइन क्या होता है, माइनस सिक्स। अभी देखो ये सारे स्टेप्स बीच में यूज़ होते हैं, जैसे ये वाला स्टेप इधर यूज़ होगा, डिवाइडिंग बाय थ्री बनता है यहाँ पर, ठीक है, डिवाइडिंग बाय थ्री करेंगे, ये थ्री मैं इधर नीचे लिख रहा हूँ क्योंकि थ्री से डिवाइड करेंगे, इधर तो थ्री कट ही जाना है, तो हम शॉर्ट में कर सकते हैं इस तरह से। थ्री से सिक्स को काट दीजिए, so you will get x is equal to minus two, right. आगे चलते हैं नेक्स्ट टाइप पर।
ये देखिए नेक्स्ट मान लीजिए हमारे पास ऐसा क्वेश्चन है, x by two plus x by four equals five. हमें x की वैल्यू निकालनी है। तो देखो एक तरह से फ्रैक्शंस की एडिशन है ये, तो डिनोमिनेटर सेम बनाना पड़ेगा। डिनोमिनेटर सेम कैसे बनेगा? ये टू है, ये फोर है, दोनों का एलसीएम। अब टू और फोर का एलसीएम फोर होता है, यानी कि दोनों डिनोमिनेटर फोर बनाने हैं। ये तो पहले ही फोर है, इसको फोर कैसे बनाएंगे? टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाले x को भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे वाले टू को भी टू से कर देंगे। इससे आपका डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा। That means we will get two x by four plus x by four equals five. और जब डिनोमिनेटर सेम होता है तो हम सीधा ऐड कर देते हैं two x plus x, that means three x upon four is equal to five. अब आप एक देखिए, मैंने ये जो स्टेप्स किए हैं ना, ये बेसिक बताने के लिए किए, अदरवाइज सीधा यहाँ से इस स्टेप के बाद ये स्टेप किया जा सकता था फोर एलसीएम लेके। जिनको ये स्टेप से कंफर्टेबल है कर सकते हैं, वो डेफिनेटली करें, एडवाइजेबल है। लेकिन अगर एलसीएम लेके नहीं करना आता तो पहले डिनोमिनेटर सेम बनाएं। अब देखो जो शॉर्टकट्स किए हैं वो यहाँ पर कवर हो रहे हैं। डिनोमिनेटर में फोर है, पहले इस फोर को ख़त्म करना है तो multiplying both sides by four करना पड़ेगा। लेकिन हम फोर से मल्टीप्लाई करने के बजाय जो हमने सीखा है, फोर को इधर फाइव से मल्टीप्लाई कर दें, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी। चलिए, और इसके बाद dividing both sides by three वाला कंसेप्ट, तो x is equal to twenty by three. तो इस क्वेश्चन में x की वैल्यू ट्वेंटी बाई थ्री आएगी। एक और क्वेश्चन लास्ट आज का करते हैं, यही कंसेप्ट कवर करेंगे। मान लीजिए हमारे पास हो y upon seven minus y upon fourteen is equal to twenty one. तो इसमें आप देखो फोर्टीन और सेवन का एलसीएम क्या होता है, फोर्टीन होता है। और मैं सीधा ये स्टेप कर रहा हूँ। अब सेवन डिनोमिनेटर को फोर्टीन बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू से। बस टू से करना है ना, ऊपर वाले को टू से कर दो, टू इंटू वाई सीधा टू वाई, क्योंकि नीचे तो फोर्टीन हमने लिख लिया। ये फोर्टीन फोर्टीन एज it is है तो ऊपर वाला तो वाई रह जाएगा।
तो two y minus y y upon fourteen is equal to twenty one. तो हम क्या करेंगे, y निकलेगा, ये फोर्टीन ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इनको मल्टीप्लाई करके y का आंसर क्या आएगा, fourteen one ज़ार fourteen, one carry, fourteen two ज़ार twenty eight, twenty eight plus one twenty nine, तो y की वैल्यू टू नाइन्टी फोर आएगी। आई होप आज जो हमने कंसेप्ट पढ़ा है इक्वेशंस in one variable को सॉल्व करने का, आपको अच्छे से समझ आ गया है। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.